Hello everyone, welcome to my online classes. आज है class-2 और class-2 में आपके साथ बहुत ही इम्पोर्टेंट नॉलेज शेयर करने वाली हूँ, वो भी fabric के बारे में। Class-1 को आपने बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए thank you so much. Class-2 में आज मैं आपके साथ fabric detail के बारे में पूरी डिटेल बताऊंगी कि हमारा सीधा कपड़ा कैसे होता है और आड़ा कपड़ा कैसा होता है। आपने देखा होगा कि कई बार सही कटिंग करने के बाद भी हमारी फिटिंग सही नहीं आती है। इसके पीछे एक रीज़न है। आपने अभी तक इस चीज़ को नोट नहीं किया होगा। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट नॉलेज है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको ये इम्पोर्टेंट नॉलेज नहीं पता होगी तो आप कुर्ते की कटिंग कितनी ही अच्छी करें और कितनी ही अच्छी फिटिंग आप देंगे, वो प्रॉपर फिटिंग नहीं आएगी जो आपको चाहिए, क्योंकि उनको नहीं पता होता कि उन्होंने क्या गलती की हुई होती है, जो मैं इस वीडियो में आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही शेयर भी करिएगा। ये क्लास बिगनर लोगों के लिए तो है ही, साथ ही उन लोगों के लिए भी है जिन लोगों को फिटिंग देने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है, क्योंकि वो यहाँ तक कहते हैं कि मैडम हमें फ़िटिंग तो अच्छे से आती है, हमने कटिंग भी अच्छे से की है, लेकिन हमारी फ़िटिंग प्रॉपर नहीं आ रही। जब हम पहनते हैं तो कहीं हमारे स्लीव में झोल लगता है, कभी हमारे चेस्ट पर झोल लगता है, या जब हम अपना कुर्ता पहनते हैं तो हमारा दामन एक साइड जाता है। तो वो सब ये नहीं जानते हैं कि उन्होंने बहुत ही बड़ी गलती की होती है जो उनको नहीं पता, जिसकी वजह से उनकी परफेक्ट फिटिंग नहीं आ पाती है। वो इतना सब कुछ कहते हैं कि सब कुछ आता है हमें, हम कटिंग भी अच्छे से करते हैं और सिलाई भी अच्छे से करते हैं, फिर भी हमारी फिटिंग अच्छे से नहीं आती। जी हाँ, इस तरह की लेडीज़ मेरे पास काफ़ी आती हैं कि मैडम हमने तो बहुत ही अच्छी कटिंग की थी, लेकिन फिर भी हमारी फिटिंग अच्छी नहीं आ रही और हमारा दामन एक साइड ही चला जाता है। उसके पीछे बहुत ही बड़ा रीज़न होता है जो मैं आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ताकि आपसे ये गलती ना हो और आप घर बैठे ही अपने कुर्ते की या ब्लाउज़ की बहुत ही परफेक्ट कटिंग कर सकें। तो चलिए भी शुरू करते हैं। अगर आप मेरी onlineclasses पहली बार अटेंड कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं अपनी वीडियो में बहुत आसान तरीके से सिलाई कोर्स सिखाऊंगी जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। और जब भी आप अपनी सिलाई करेंगे या कटिंग करेंगे तो मेरी वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। चलिए बस शुरू करते हैं और बहुत ही आसान तरीके से मैं fabric detail आपके साथ दे रही हूँ ताकि आपसे कभी ये गलती ना हो और आपका कुर्ता एकदम परफेक्ट कटे और उसकी फिटिंग भी बहुत ही परफेक्ट आए। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि जब हम कपड़ा लेते हैं मार्केट से तो वो किस तरह से बना होता है। व्यूअर्स, जब भी हम कपड़ा लेंगे तो उसके अंदर जो बना होता है वो कपड़ा धागों से बना होता है, क्योंकि धागा हमारा उसमें एक तो आड़ा धागा होता है, यानी इस तरह से जो होता है वो होता है आड़ा धागा।
और इस तरह से होता है हमारा खड़ा धागा। तो ये आड़ा और खड़ा मिलकर ही हमारा कपड़ा बनाया जाता है। यानी इस तरह से आड़े धागे होते हैं और इस तरह से खड़े धागे। इसी तरह से कपड़े की बुनाई होती है और कपड़ा बनता है। लेकिन जब हम कटिंग करते हैं तो हमें समझ में नहीं आता कि आड़ा धागा कौन सा होता है कपड़े के अंदर और हमारा सीधा धागा कौन सा होता है। यानी आड़ा धागा कौन सा होता है और सीधा धागा कौन सा होता है, क्योंकि इन दोनों को मिलकर ही हमारा ये कपड़े की बुनाई होती है। तो मैं आज बहुत ही आसान तरीके से आपको बता रही हूँ कि आड़े धागे की तरफ हमारा आड़ा कपड़ा होता है और खड़े धागे की तरफ हमारा खड़ा कपड़ा होता है। लेकिन आपको ये चार्ट पर समझ में नहीं आएगा, मैं अभी आपको कपड़े पर समझाऊंगी। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि हमें अपने कुर्ते की कटिंग हमेशा खड़े धागे वाले कपड़े में करनी चाहिए। अगर हमने गलती से आड़े धागे की तरफ अपनी कटिंग कर दी तो हमारा कुर्ते की फिटिंग प्रॉपर नहीं आएगी और हमारे कुर्ते में झोल आ जाएगा। साथ ही जब भी हम अपने कुर्ते को पहनेंगे तो वो फिर पहनने के बाद भी वो आड़ा आड़ा जाएगा, उसको बार बार आप खींच कर ठीक करोगे वो बार बार फिर से आड़ा हो जाएगा। तो ये सबसे मेन गलती होती है जो हमें पता नहीं होती और हम बजाय खड़े कपड़े के आड़े कपड़े में कटिंग कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे कुर्ते में प्रॉपर फिटिंग नहीं आती। तो ये सबसे बड़ी गलती होती है। तो चलिए मैं अब आपको fabric पर समझाती हूँ, यानी कपड़े पर समझाती हूँ, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और आपसे कभी भी गलती ना हो और आप अपने कुर्ते की बहुत ही परफेक्ट कटिंग कर सकें और बहुत ही अच्छी अपने कुर्ते को फिटिंग दे सकें। देखिए ये मेरे पास कपड़ा है और इस कपड़े पे मैं बहुत आसान तरीके से आपको समझा रही हूँ। अगर आपकी समझ में आ जाएगा तो फिर आपसे कभी भी गलती नहीं होगी कटिंग करने में और आपकी एकदम फिटिंग प्रॉपर आएगी। देखिए ये हमारा कपड़ा होता है। जब भी हम मार्केट से कपड़ा ख़रीदते हैं, कोई सा भी कपड़ा ख़रीदें, उसमें किनारी ज़रूर होती है यहाँ पर, और कभी-कभी किनारी के ऊपर कंपनी का नाम भी लिखा होता है। तो ये आप सबसे पहले जान लीजिए कि जहाँ हमारे कपड़े की किनारी होगी यहीं से आपको अपने कुर्ते की कटिंग करनी है, जहाँ पर आपकी किनारी आ रही है कपड़े की। ये देखिए मैं कितना ही खींच रही हूँ, ये नहीं खिंच रहा, जैसा है वैसे का वैसे ही है। तो ये है हमारे खड़े धागे वाली साइड। जब हम खड़े कपड़े में अपने कुर्ते की कटिंग करेंगे तो वो बहुत अच्छी होगी और हमारी फिटिंग भी बहुत अच्छी आएगी। अब मैं आपको बताती हूँ आड़ा कपड़ा कौन सा होता है। जब भी आप मार्केट से कपड़ा ख़रीदते हैं तो कपड़े के, जब आप कपड़ा ख़रीदेंगे तो उसके देखिए दोनों साइड में हमारी किनारी होती है।
ये कपड़ा है, अब मैं आपके सामने इसको दिखा रही हूँ। देखिए, ये कपड़े की किनारी है और यहीं से मैं आपके सामने इस तरह से कपड़े को दिखा रही हूँ आपको, ताकि अच्छे से आपको पता चल जाए। तो पूरा कपड़ा मैंने इस तरह से लिया है। व्यूअर्स, अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा कि खड़ा कपड़ा हमारा किधर होता है। तो हमेशा हमें कपड़े की किनारी जो होती है, यही हमारा खड़ा कपड़ा होता है और हमें इसी साइड अपने कुर्ते की कटिंग करनी चाहिए। व्यूअर्स, अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको कि हमारे कपड़े की किनारी जहाँ होती है, ये होता है हमारा खड़ा कपड़ा। देखिए, इस तरह से मैंने आपको भी बताया कि ये बिल्कुल भी नहीं खिंचता और जब हम कटिंग करेंगे तो हमारी बहुत अच्छी कटिंग होगी और फिटिंग भी एकदम अच्छी आएगी। तो चलिए व्यूअर्स, अब मैं आपको बताती हूँ कि आड़ा कपड़ा कौन सा होता है। जब हम मार्केट से कपड़ा ख़रीदते हैं, जैसे हमें दो मीटर कपड़ा चाहिए तो वो दो मीटर कपड़ा नापने के बाद अपनी कैंची से कपड़े की कटिंग कर देते हैं, जो एक्स्ट्रा कपड़ा होता है। तो ये जो उन्होंने कैंची से काटते हैं कपड़ा, देखिए ये पूरी लेंथ में कटा हुआ है, दोनों तरफ तो किनारी है और बीच में ये हमारा कटा हुआ है, जिससे उन्होंने दो मीटर कपड़े को अलग किया है थान से। तो जो ये किनारी काटी है, ये होता है हमारा आड़ा कपड़ा। इसकी पहचान कैसे करेंगे मैं आपको ये भी बताती हूँ कि इस आड़े कपड़े की आप कैसे पहचान करेंगे कि आड़ा है। तो देखिए इस तरह से आप कपड़ा लिए। देखिए ये तो हमारी सीधी लेंथ थी जो किनारी थी, ठीक है। अब आड़े कपड़े को मैं दिखा रही हूँ कि आड़े कपड़ा हमारा कैसे होगा। तो आप इस तरह से जब आप इसको खींचेंगे तो देखिए ये थोड़ा सा देखिए खिंच रहा है हमारा, वो बिल्कुल भी नहीं खिंच रहा था और ये थोड़ा थोड़ा खिंच रहा है एकदम, ठीक है। तो आप इससे पहचान कर सकते हो कि ये हमारा आड़ा कपड़ा है, यानी आड़े धागे की साइड यही है हमारी। तो आप इसमें कभी भी कटिंग मत करिएगा अपने कुर्ते की, हमेशा खड़ी लेंथ में आपको कटिंग करनी है। जैसे कि ये हमारा कपड़ा है और आप इसको इस तरह से खींचेंगे तो ये खड़ी लेंथ है। देखिए ये बिल्कुल भी नहीं खिंच रहा है। तो इस साइड से आपको कुर्ते की कटिंग करनी है और गलती से भी आप इस साइड कुर्ते की कटिंग नहीं करिएगा जो हमारा इस तरह से स्ट्रेचेबल हो रहा है, ठीक है। अगर आपसे गलती हो गई और आपने इस साइड अपनी कटिंग कर दी तो आपकी कुर्ते की कटिंग तो हो जाएगी, लेकिन उसकी परफेक्ट फिटिंग नहीं आएगी। जब भी आप कुर्ता पहनेंगे तो वो आड़ा आड़ा जाएगा, ठीक करेंगे वो फिर से आड़ा आड़ा चला जाएगा जब आप उसको पहनेंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉलेज थी fabric detail के बारे में, ठीक है। तो हमेशा याद रखिएगा कि हमें खड़े धागे में अपनी कटिंग करनी चाहिए जहाँ से कपड़ा बिल्कुल भी नहीं खिंचता है। अब मैं आपको इस कपड़े पे छोटा सा कुर्ती का डायग्राम बनाकर दिखा देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि कटिंग किस साइड करनी है। तो ये कपड़ा है मेरा किनारी वाला और ये खिंच भी नहीं रहा। देखिए मुझे इसी साइड अपने कुर्ते की कटिंग करनी है। तो मैं अब आपको थोड़ा सा डायग्राम बना के दिखा देती हूँ ताकि आपके जहन में अच्छे से बैठ जाए।
इस तरह से हमने कपड़े को लेंथ में फोल्ड किया है, देखिए, ठीक है। अब इसको हम एक बार और फोल्ड करते हैं। अभी तो मैं आपको छोटा सा डायग्राम बनाकर दिखा रही हूँ। जैसे जैसे हमारी क्लास आगे बढ़ती जाएंगी तो फिर मैं आपको बड़ी कुर्ती का डायग्राम बनाकर भी दिखाऊंगी। जब भी हम कुर्ते की कटिंग करते हैं तो कपड़े के देखिए दो फोल्ड तो मैंने किए हैं, एक फोल्ड ये है, इस तरह से फोल्ड कर दिया, इसको एक बार और करना है, यानी चार तह में कपड़ा रखने के बाद ही हम अपने कुर्ते की कटिंग करते हैं। लेकिन वो अलग बात है कि अगर आपके कुर्ते पर डिज़ाइन है या कढ़ाई हो रही है तो उसका एक एक पार्ट हम अलग अलग करके कटिंग करेंगे, वो मैं आगे वाली वीडियो में आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। तो इस तरह से आपने खड़ी वाली साइड पर अपने कपड़े को इस तरह से रखना है आपको, और उसके बाद देखिए किनारी वाली साइड है, ठीक है, इसी साइड आपको रखना है और आप उसको खींच कर अच्छे से देख लीजिएगा कि अगर वो नहीं खिंच रहा है तो वहीं आपको कटिंग करनी है, अगर वो खिंच रहा है उस साइड कटिंग मत करिएगा वरना आपकी प्रॉपर फिटिंग नहीं आएगी। तो इस तरह से आप चारते में जब आप कपड़ा रख लेंगे किनारी की साइड से, उसके बाद अपनी कुर्ती का डायग्राम बनाइएगा, जैसे मैं अभी आपको इसके ऊपर थोड़ा सा ड्रॉ कर कर दिखाती हूँ। तो इस तरह से आपको अपना डायग्राम बनाना है। उम्मीद है अच्छे से समझ में आ रहा होगा आपको कि हमें किस तरह अपनी कुर्ती की कटिंग करनी चाहिए। मेरी वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर करिएगा जो लोग सिलाई सीखना चाहते हैं एकदम बेसिक से, क्योंकि बेसिक ही हमारा सबसे मेन होता है। अगर उसी में ही हमारी कमी होगी तो हम अच्छी सी कटिंग नहीं कर पाएंगे, ना ही परफेक्ट फिटिंग दे पाएंगे। तो सबसे बेहतर है कि हम सबसे पहले बेसिक को अपने मजबूत करें। आपको अपने कुर्ते की कटिंग हमेशा खड़े धागे वाली साइड ही करनी चाहिए, जो हमारा बिल्कुल भी स्ट्रेचेबल ना हो और हमारे कुर्ते की कटिंग एकदम परफेक्ट हो और फिटिंग भी बहुत अच्छी आए। आई होप आई होप आज की ये मेरी क्लास आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी और आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, वीडियो को उन तक ज़रूर शेयर करिएगा जो लोग घर बैठे सिलाई सीखना चाहते हैं, परफेक्ट कटिंग करना चाहते हैं और बहुत ही अच्छी फिटिंग देना चाहते हैं। आज की जो मैंने आपके साथ वीडियो शेयर करी है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नॉलेज है, तो उन तक ज़रूर शेयर करिएगा। साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा और हाँ, बेल आइकन ज़रूर क्लिक करिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और कोई भी आपकी क्यूरी हो fabric detail के बारे में या सिलाई के बारे में या कटिंग के बारे में, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। Thanks for watching.